एक गाउं में एक किसान रहा करता था। उसके पास बहुत ही कम धन था। लेकिन उसका सपना था कि वो अमीर बनेगा। एक दिन उसने अपनी खेती में खास ध्यान देते हुए एक चांदी के सिक्क्यों को खुदाई करते समय खोया। उसने सोचा कि चांदी का सिक्का उसके भागिक को बदल सकता है उसने वहाँ से सिक्का निकाला और उसने अपने घड ले गया उसने एक बुजुर्ग वैक्ति को उस सिक्के के बारें बताया और पूछा कि वो क्या करे जो बुजर्ग वैक्ति था उसने कहा कि वो उस सिक्क्यों को एक साल तक अपने खेट के किनारे लगा दे और जब वो वापस आए तो देखे कि उसका क्या हाल है किसान ने बुजर्ग की बात मान ली और सिक्का खेट के किनारे लगा दिया एक साल बाद वो वापस आया और देखा कि सिक्का कितना चमक रहा है उसने सिक्क्यों को बेच दिया और उससे अच्छा मुनाफ़ा कमाया दोस्तो इस कहानी से हमें ये सिक्क मिलती है कि कभी-कभी हमारा सपना हमारे भागे को बदल सकता है लेकिन हमें उसे पूरा करने के रिए कड़ी मैनत करनी पड़ती है जम लगन के साथ थोड़ा समय जरूर लगता है लेकिन हमारी मैनत का फल जरूर मिलता है आपको अभी नहीं पता चल रहा हो लेकिन आप प्रयास कर रहे हो निरंतन प्रयास करते रहो कुछ समय बाद जाव को काम्यावी मिलेगी तब खुद खुद एहसास हो जाएगा कि आपने कितनी कड़ी मेनत की थी रन्यवाद